नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। लोकसभा चुनावों के बीच उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को जान से मारने की धमकी देने वाले शख्स पर बड़ा एक्शन हुआ है। दरअसल शमीम नाम के युवक के खिलाफ प्रयागराज पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली है और शमीम की तलाश में अलग-अलग जगहों पर अब पुलिस दबिश दे रही है। यानी शमीम की अब गिरफ्तारी जल्द ही इस पूरे मामले में होगी। जिस तरीके से सोशल मीडिया पर एक वीडियो लगातार तेजी के साथ वायरल हुआ जिसमें शमीम नाम का यह युवक उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को जान से मारने की धमकी दे रहा है, जिसके बाद इस पूरे मामले में प्रयागराज पुलिस ने अब बड़ा एक्शन लेते हुए शमीम उर्फ बबलू के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है और अब पुलिस शमीम को ढूंढ रही है, उसकी गिरफ्तारी जल्द ही होगी। सामाजिक कार्यकर्ता सर्वेश कुमार ने शमीम के खिलाफ गंगानगर जोन के नवाबगंज थाने में यह एफआईआर दर्ज कराई है। इस वीडियो में शमीम ये कहता हुआ नजर आ रहा है कि अगर योगी ने उसके घर पर बुलडोजर चलवाने की हिम्मत की तो वो उन्हें बकरे की तरह काट देगा। वो योगी आदित्यनाथ को चुनौती दे रहा है कि मैं चुनौती देता हूं कि मेरे घर पर बुलडोजर चलवाएं और उसके बाद मैं उन्हें बकरे की तरह काट दूंगा। ये शब्द हैं शमीम के जो इस वीडियो में साफ तौर पर सुनाई दे रहे हैं, जिसके बाद इस पूरे मामले को जब संज्ञान में लिया गया तो जाहिर तौर पर इस शख्स पर एफआईआर दर्ज कराई गई और अब पुलिस उसकी तलाश कर रही है। इस तरीके से ये वीडियो भी सोशल मीडिया पर काफी तेजी के साथ वायरल हो रहा है। क्योंकि CM योगी आदित्यनाथ को ये शख्स शमीम जो है चैलेंज देता नजर आ रहा है। और इन सब के बीच मैं आपको ये भी बता दूं कि इससे पहले भी कई ऐसे मामले सामने आए हैं जब मुख्यमंत्री जो हैं उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ, उन्हें इस तरह से जान से मारने की धमकी दी गई है, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने अपनी सरकार में माफियाओं पर एक्शन लिया है, जिस तरीके से तमाम गुंडागर्दी खत्म करने के लिए वो दरअसल एक्शन ले रहे हैं, उत्तर प्रदेश की पुलिस एक्शन मोड में है, तमाम माफियाओं का खात्मा हुआ है और इस तरह से ये एक और एक्शन जो है वो अब उत्तर प्रदेश में देखने को मिला है कि जहां पर आरोपी शमीम को दरअसल अब गिरफ्तार करने के लिए पुलिस अलग-अलग जगहों पर दबिश दे रही है। ये जो वीडियो है दरअसल एक पत्रकार जो है इस वीडियो में शमीम से ये सवाल करता है कि मुसलमानों पर आरोप लगता है CM योगी आदित्यनाथ पर कि वो मुसलमानों पर बुलडोजर चलवा रहे हैं।
इस पर जवाब देते हुए शमीम ने यह कहा कि हमारे ऊपर चलाकर दिखा दे, लाल गोपालगंज में मेरा घर है, जिला प्रयागराज का मैं हूं, आ जाएं, बकरा बनाकर काटेंगे, मैं चुनौती दे रहा हूं। ये उसके शब्द हैं और यही वजह है कि इस पूरे मामले में ये बड़ा एक्शन अब कहीं ना कहीं होता नजर आ रहा है। एफआईआर दर्ज हो गई है। एफआईआर में दरअसल जो तमाम चीजें लिखी गई हैं उसमें साफ तौर पर यह लिखा गया है कि प्रयागराज के लाल गोपालगंज कस्बे के इमामगंज इलाके का रहने वाला आरोपी शमीम वीडियो में CM yogi को लेकर आपत्तिजनक बयान दे रहा है। प्रयागराज पुलिस ने केस दर्ज किए जाने की जानकारी सोशल मीडिया पर जारी की है और ये साफ तौर पर एफआईआर में लिखा गया है, जिसने एफआईआर लिखवाई है सर्वेश कुमार, उन्होंने कहा कि मैंने एक वीडियो देखा है जिसमें CM yogi आदित्यनाथ को एक लड़के के द्वारा जान से मारने की धमकी दी जा रही है। धमकी देने वाले का नाम बबलू उर्फ शमीम है और कलीम दरअसल उनके पिता का नाम है, इमामगंज का वो रहने वाला है, प्रयागराज जिला है। इसके द्वारा दिए गए वक्तव्य से मेरी भावना आहत हुई है। वायरल वीडियो के स्क्रीनशॉट और सीडी तैयार कर, कर रहा हूं। अतः निवेदन है कि बबलू यानी शमीम के खिलाफ कठोर कार्रवाई की जाए। ये पूरी एफआईआर में उन्होंने तमाम चीजें लिखी हैं कि किस तरीके से ये वीडियो जो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो रहा है, जिसमें शमीम नाम का शख्स उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को बकरे की तरह काटने की धमकी दे रहा है, जान से मारने की धमकी दे रहा है और चुनौती एक तरीके से दी जा रही है उसके जरिए। तो इससे तमाम लोगों की भावनाएं आहत हो रही हैं और शमीम पर जाहिर तौर पर एक्शन होना चाहिए, यह साफ तौर पर इस एफआईआर में मांग की गई है। हालांकि उसने अपना पूरा एड्रेस जो है इस वीडियो में बताया है, लेकिन बावजूद इसके जब पुलिस ने उस पर एफआईआर दर्ज की है तो वो अब फरार हो गया है। पुलिस अलग-अलग जगहों पर उसकी तलाश में दबिश दे रही है। जल्द ही शमीम को गिरफ्तार कर लिया जाएगा, यह प्रयागराज पुलिस का कहना है। लेकिन ये अपने आप में मामला हैरान करता है कि किस तरीके से जहां एक तरफ जो तमाम अपराधी हैं, जो माफिया हैं, जो गैंगस्टर हैं, उन पर कार्रवाई हो रही है, बेहतर कानून व्यवस्था उत्तर प्रदेश में बनी रहे इसको लेकर तमाम प्रयास जो है वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कर रहे हैं, उनकी सरकार में हो रहे हैं। अवैध जो निर्माण कार्य है जाहिर तौर पर उन पर बुलडोजर चल रहे हैं, जो अपराधी हैं, जो गैंगस्टर हैं, जो माफिया हैं, उन पर बुलडोजर चल रहे हैं। एनकाउंटर की खबरें भी हम लगातार सुन रहे हैं, क्योंकि अपराधियों को बकसने के मूड में फिलहाल मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ नहीं हैं और कई मंच से वो इस बात का जिक्र कर चुके हैं कि किस तरीके से उनकी सरकार में बड़े-बड़े कुख्यात माफियाओं की पैंट गीली हुई है। ये लगातार चुनावी रैली में CM yogi आदित्यनाथ बोल रहे हैं और यही वजह है कि जब ये एक्शन हो रहा है तो कई लोगों को ये एक्शन रास नहीं आ रहा है और इस तरीके की बौखलाहट जो है वो कहीं ना कहीं देखने को मिल रही है। और चूंकि चुनावों का वक्त है तो ऐसे में तमाम पत्रकार जो है जनता से राय ले रहे हैं कि आपको क्या लगता है इन चुनावों को लेकर। तो ऐसे में कई लोगों की बौखलाहट जो है वो सरकार के खिलाफ देखने को मिल रही है और उसी कड़ी में ये कहीं ना कहीं एक वीडियो है जो सोशल मीडिया पर सामने आया। लेकिन जब ये सोशल मीडिया पर आया तो उसके बाद कहीं ना कहीं इस पूरे मामले में ये बड़ा एक्शन जो है वो देखने को मिला, जहां पर इस शख्स शमीम के खिलाफ एफआईआर दर्ज हो गई और अब एफआईआर के बाद प्रयागराज की जो पुलिस है वो अलग-अलग जगहों पर जाकर दबिश दे रही है, शमीम की तलाश कर रही है, उसकी गिरफ्तारी जल्द ही होगी। लेकिन तमाम लोग इस एक्शन की तारीफ भी कर रहे हैं कि प्रयागराज की पुलिस इस पूरे मामले को बड़ी गंभीरता से ले रही है और इस तरीके से जो है अगर धमकी दी जाएगी, अगर इस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल किया जाएगा, अगर इस तरीके की बौखलाहट दिखाई जाएगी तो जाहिर तौर पर आप बच नहीं पाएंगे। और यही वजह है कि शमीम पर भी यह एक्शन होता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसको लेकर अब सोशल मीडिया पर लोग अलग-अलग तरह की प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। लेकिन पहला मौका नहीं है जब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के खिलाफ किसी ने इस तरीके का जहर उगला हो या उन्हें जान से मारने की धमकी दी हो और ये एक्शन होता इस मामले में नजर आ रहा हो। इससे पहले भी कई मामले ऐसे सामने आ चुके हैं जब इस तरीके के व्यक्तियों पर एक्शन हुआ है, उनकी गिरफ्तारी हुई है, जब उन्होंने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के लिए अपशब्द कहे हैं या उन्हें जान से मारने की धमकी दी है। जाहिर तौर पर वो निशाने पर रहे हैं, क्योंकि माफियाओं और गैंगस्टर्स के एनकाउंटर के लिए अब CM yogi आदित्यनाथ अपने बुलडोजर एक्शन के लिए फेमस हो चुके हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।